हेलो ट्रेडर्स, कल थर्ड ऑफ फरवरी निफ्टी और बैंक निफ्टी के की लेवल्स देख लेते हैं। निफ्टी आज दिन भर एक रेंज में ट्रेड करता रहा है और हम देख रहे हैं कि हमने एक ट्रिपल बॉटम ऐसा एक सेटअप बनाया हुआ है। There is a slight probability कल हल्का सा गैप अप ओपन हो सकते हैं और अगर ऐसा होता है तो हमारे पास 17,680 से 17,650 इस तीस रुपए की रेंज में हमारे पास अच्छा सपोर्ट रहेगा। जब तक हम इसको ब्रीच नहीं करते तब तक हम सेल साइड यानी पुट साइड नहीं जाएंगे। अगर यहाँ पे सपोर्ट लेके प्राइस मूव करना शुरू करता है हम बिल्कुल बाइंग कर सकते हैं for the targets of 17,760, 765 के लेवल्स हमें मिल सकते हैं। नीचे के लेवल्स पर अगर 17,600 के आसपास हमें निफ्टी मिलता है तो बिल्कुल हम बाइंग ऑन डिप्स करने की कोशिश करेंगे फॉर द टारगेट्स ऑफ 17,650। और अगर हम सीपीआर के नीचे यानी 17,550 के लेवल्स ब्रेक करते हैं तो 17,510 के लेवल्स के लिए हम थोड़ी सेलिंग कर सकते हैं। बट मैं सजेस्ट करूंगा अगर सीपीआर के नीचे market जाए तो हम छोटे टाइम फ्रेम पर स्कैल्पिंग अगर करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, एक डायरेक्शनल ट्रेड लेने की अवॉइड करना चाहिए। और उसके बाद 17,490 से 17,450 की रेंज में भी हम स्कैल्पिंग करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो उसमें भी कल एक गैप अप की संभावना है और अगर हम 40,970 के आसपास मिलते हैं तो सुबह सुबह अगर हमें यहाँ पे रेड कैंडल्स मिलती हैं तो एक बार हम आज के हाईएस्ट के लिए यानी 40,800 के टारगेट्स के लिए सेल कर सकते हैं, एक छोटा मोटा प्रॉफिट हो सकता है। और अगर 40,760 का लेवल ब्रेक होता है तो आज के सीपीआर यानी 40,530 के टारगेट्स के लिए सेल कर सकते हैं, जहां पे हमको फिर बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। एल्स अगर हम नीचे आके 40,800 पे सपोर्ट ले लेते हैं और ट्रेंडिंग ईएमएज और 20 ईएमए के साथ मूव करना शुरू करते हैं तो हमारे पास ऊपर की तरफ 41,200 तक के टारगेट्स हैं जो हमें कॉल साइड के लिए मिल सकते हैं, जहां पे हमको नया रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। बाकी कल सुबह मिलते हैं नाइन ओ क्लॉक, सेम एनालिसिस के हिसाब से हम कुछ अच्छे ट्रेड्स लेने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए enjoy evening and bye bye.